Hello student, how are you? I hope आप सभी ठीक होंगे। तो आज से हम class eight I C S C M L Agarwal exercise 9.1 के क्वेश्चन नंबर 5 से आपको बताएँगे। ओके बेटा, देखिए क्या कह रहा है। कहता है if 175 dollars cost rupees 7350, how many dollars can be purchased in 24,024 rupees. ठीक है, समझना। कह रहा है अगर 175 डॉलर का दाम 7350 रुपये है तो हम कितने डॉलर खरीद लेंगे 24,024 रुपये में। ठीक है, ये बहुत आसान है। देखिए बेटा solution, wait for a second बेटा, एक मिनट। ठीक है, देखिए सोल्यूशन। ठीक है, समझना थोड़ा सा बेटा, ये डायरेक्ट वेरिएशन का सवाल है, यानी जितना ज़्यादा हम पैसा देंगे उतना ज़्यादा हम डॉलर को खरीद सकते हैं। ठीक है, ये डायरेक्ट वेरिएशन का सवाल है। डायरेक्ट वेरिएशन में मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ करते क्या है, सेम सेम एंटिटी को एक दूसरे के सामने रखेंगे इक्वल टू के, डिफरेंट डिफरेंट एंटिटी को उसके अपॉन में रख देंगे। एक बार फिर से, ये डायरेक्ट वेरिएशन का सवाल है, इसको आप दो तरीके से कर सकते हैं, या तो डायरेक्ट वेरिएशन वाला फॉर्मूला लगा के कर सकते हैं जो कि मैं आपको बताने जा रहा हूँ अभी, उसमें शॉर्ट पड़ता है, या तो आप इसको यूनिटरी मेथड के थ्रू भी कर सकते हैं, दोनों आसान है। ठीक है, देखो कैसे। डायरेक्ट वेरिएशन का मतलब समझते हो ना, डायरेक्ट वेरिएशन का मतलब पहले भी बता चुका हूँ कि अगर एक एंटिटी बढ़े तो उसके कॉरेस्पॉन्डिंग दूसरी एंटिटी भी बढ़नी चाहिए। जैसे यहाँ पे आप जितने पैसे दोगे, आप जितने ज़्यादा पैसे दोगे आप उतने ज़्यादा डॉलर खरीद पाओगे। ठीक है, डॉलर जानते हो ना, यूएसए की करेंसी का नाम है। ठीक है, तो वही चीज़ है, देखना मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ। ठीक है, एक सौ पचहत्तर रुपये में एक सौ पचहत्तर डॉलर आप कितने रुपये में खरीद रहे हो, सात हज़ार तीन सौ पचास रुपये। ठीक है, तो आपसे कह रहा है कि चौबीस हज़ार चौबीस रुपये में, चौबीस हज़ार चौबीस रुपये में आप कितने डॉलर खरीद लोगे, तो उस डॉलर को क्या मान लिया जाए, एक्स मान लिया जाए। समझ में आया बेटा मेरी बात की नहीं आई? एक बार फिर से देखो, सात हज़ार तीन सौ पचास रुपये है, चौबीस हज़ार चौबीस रुपये है, एक सौ पचहत्तर डॉलर है, एक्स डॉलर है। समझ में आया ना? एक सौ पचहत्तर डॉलर में हम सात हज़ार तीन सौ सॉरी एक सौ पचहत्तर डॉलर सात हज़ार तीन सौ पचास रुपये में खरीद रहे हैं, तो चौबीस हज़ार चौबीस रुपये में कितने डॉलर खरीदेंगे, एक्स डॉलर। ये रुपीज़ में दिया था, इसके सामने वाला भी रुपीज़ में दिया है। वन सेवेंटी फाइव डॉलर में है, एक्स की वैल्यू किसमें आएगी, डॉलर में आएगी। एक्स की वैल्यू पता कर लो, कैसे पता करेंगे ज़रा देखो, वन सेवेंटी फाइव ये जाके इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, आएगा two four zero two four अपॉन में सेवन थ्री फाइव ज़ीरो, ठीक है, इज इक्वल टू एक्स। समझ में आया बेटा कि नहीं आया? अच्छे से बताओ, ठीक है। अब देखो, अब इसको रिड्यूस करो, रिड्यूस हो रहा है ये, बिल्कुल होगा बेटा, ठीक है। देखो किससे जाएगा ये, देखो ज़रा, फाइव से काटा जाए, काटिए, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, टू और फाइव, फाइव फाइव सा, फिर फाइव से रिड्यूस करिए, फाइव वन जा, फिर हो जाएगा two and three, five four जा, थ्री और फाइव, फाइव सेवन जा, उसके बाद ज़ीरो जा, ठीक है। अब देखो seven four twelve, twelve one, sorry seven four eleven, eleven one twelve, यानी वन फोर सेवन ज़ीरो किससे रिड्यूस हो रहा है, थ्री से। अच्छा, इन तीनों को जोड़ दिया, सॉरी चारों को जोड़ दिया, one four seven zero, answer कितना आएगा, ट्वेल्व आएगा। ट्वेल्व क्या थ्री से रिड्यूस होता है, डिवाइड होता है, बिल्कुल होता है, तो वन फोर सेवन जीरो भी थ्री से रिड्यूस होगा। उससे इसको भी चेक कर लेंगे, two four zero two four, two four zero two four को जोड़ेंगे आएगा ट्वेल्व, ट्वेल्व क्या थ्री से रिड्यूस होता है, बिल्कुल होता है, तो ये नंबर भी क्या होगा, थ्री से रिड्यूस होगा। समझ में आ रही बेटा मेरी बात? चलो कर दो। थ्री फोर जा कितना हो जाएगा, थ्री फोर जा ट्वेल्व, टू और सेवन नाइन बार में, जीरो बार में, ये कितना हो जाएगा, एट बार में, थ्री एट से ट्वेंटी फोर, जीरो, फिर आपका ये है टू है, फिर एक जीरो लिखेंगे, फिर एट बार में, ठीक है ना। समझ में आ रही बेटा मेरी बात कि नहीं आ रही? ओके चलो अब सेवन से रिड्यूस करो, सेवन फाइव जा, सेवन सेवन जा, उसके बाद जीरो जा, ठीक है। फाइव से रिड्यूस करो, फाइव वन जा, फाइव फोर्टीन जा, टू से रिड्यूस करो, टू सेवन जा, four zero zero four. Seven से रिड्यूस हो रहा है क्या? मेरे ख्याल से ये होगा। सेवन फाइव जा कितना जाएगा, थर्टी फाइव, फाइव जीरो, फिर सेवन सेवन जा forty nine, one four, two बार में, फाइव सेवन फाइव जा thirty five, five zero seven बार में forty nine, one four, one four कितना हो जाएगा, फोर्टीन, टू बार में, यानी एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एक्स की वैल्यू आ जाएगी फाइव सेवेंटी टू, और किसमें, डॉलर में। समझ में आया बेटा? ये था आपका डायरेक्ट फार्मूले से, डायरेक्ट वेरिएशन के वाले फार्मूले से। अगर आप इसको यूनिटरी मेथड से करते तो भी कर सकते थे, वो मेथड आपको बुक में दिया हुआ है, देख लीजिएगा, ठीक है। लेकिन आप जाहिर सी बात है डायरेक्ट और इन्वर्स वेरिएशन कर रहे हैं तो आपको इसी फार्मूले से करना है। डायरेक्ट वेरिएशन और इन्वर्स वेरिएशन में फ़र्क मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ। डायरेक्ट वेरिएशन का मतलब होता है कि अगर एक एंटिटी बढ़े तो उसके कॉरेस्पॉन्डिंग दूसरी भी बढ़नी चाहिए। जैसे यहाँ पे बढ़ी थी, जितने ज़्यादा आप पैसे दोगे उतने ज़्यादा आप डॉलर को खरीद पाओगे। तो ये डायरेक्ट वेरिएशन है। डायरेक्ट वेरिएशन में ऐसे करते हैं, रुपीज़ के सामने रुपीज़ रख दिया, डॉलर के सामने डॉलर रख दिया, एक्स की वैल्यू निकाल लिया, आंसर आ गया। क्लियर है बेटा? अच्छे से, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। चलो फटाक से इसका स्क्रीनशॉट ले लो, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन एक्सप्लेन करता हूँ, जल्दी से ले लो बेटा। चलो शाबाश।
चलिए इसके बाद अपना नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, देखते हैं क्या कह रहा है। देखो कह रहा है if a car travel 67.5 kilometre in 4.5 litre of petrol, how many kilometres will it travel in 26.4 litres of petrol. वही चीज़ है, अगर एक कार है वो 67.5 kilometre 4.5 litre of petrol में ट्रैवल करती है तो कितने किलोमीटर वो ट्रैवल करेगी 26.4 लीटर ऑफ पेट्रोल में। बहुत आसान है, जितना ज़्यादा आप गाड़ी में पेट्रोल डलवाओगे उतना ज़्यादा आप क्या कर पाओगे, ट्रैवल कर पाओगे। ठीक है, तो ये डायरेक्ट वेरिएशन का सवाल है, इसको सॉल्व कर लेते हैं। सोल्यूशन 67.5 किलोमीटर अपॉन में 4.5 लीटर। यहाँ पे क्या पता करना है, किलोमीटर पता करना है ना, तो किलोमीटर के सामने किलोमीटर रखेंगे और कितने लीटर ऑफ पेट्रोल डलेगा, 26.4 लीटर। समझ में आया बेटा? देखो ये किलोमीटर में है, इसके सामने वाला भी किलोमीटर में होगा, 4.5 लीटर में है, इसके सामने वाला भी लीटर, लीटर में होगा। ठीक है, एक्स की वैल्यू निकाल लो, आंसर आ जाएगा, देख लो आ जाएगा 67.5 इंटू 26.4 अपॉन में 4.5। देखो पॉइंट के बाद एक गिनती, पॉइंट के बाद एक गिनती, एक एक मिला के कितनी हो गई, दो गिनती हो गई। नीचे भी पॉइंट के बाद कितनी गिनती होनी चाहिए, दो गिनती, एक गिनती तो है ऑलरेडी, जीरो लगा दो और इसको हटा दो सब में से। समझ में आया कैसे किया कि नहीं आया, अच्छे से बताओ। ठीक है, देखो फिर से बता दे रहा हूँ, पॉइंट के बाद एक गिनती, पॉइंट के बाद एक गिनती, टोटल मिला के कितनी हो गई, पॉइंट के बाद दो गिनती, नीचे पॉइंट के बाद एक गिनती थी, एक जीरो बढ़ा दिया, अब तो पॉइंट के बाद दो गिनती हो गई, पॉइंट से सारे पॉइंट हटा दिया। ठीक है, कितना आया ये, इसको फिर से लिख लो, six seventy five into two six four upon में four five zero is equal to x. Clear है बेटा अच्छे से? 15 से रिड्यूस कर दो, 15 फोर जा सेवन फाइव फाइव बार में, 15 थ्री जा जीरो बार में। क्लियर है? 15 टू जा 15 थ्री जा, टू से रिड्यूस कर दो, टू वन जा टू वन थर्टी टू जा, वन थर्टी टू को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, एक्स की वैल्यू आ जाएगी। मल्टीप्लाई करो ज़रा, टू थ्री जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री वन जा वन थ्री जा थ्री, यानी थ्री नाइन्टी सिक्स किलोमीटर चलेगी। अगर आपका 4.5 लीटर पेट्रोल में गाड़ी seventy sixty seven point five kilometre चल रही है तो 26.4 लीटर ऑफ पेट्रोल में गाड़ी कितना चलेगी, 396 किलोमीटर। समझ में आया बेटा अच्छे से? कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है, हो तो बताओ। चलो फटाक से इसका स्क्रीनशॉट लो, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन एक्सप्लेन करता हूँ, जल्दी से ले लो। चलो शाबाश। चलिए इसके बाद देखिए सेवेंथ वाला कह रहा है the thickness of a pile of a 12 cardboard sheet is 25 millimetre, how many sheets of the same cardboard would be 90 centimetre thick. बहुत आसान है, देख लो सोल्यूशन। कह रहा है अगर कार्डबोर्ड की 12 शीट रखी हुई है और उसकी जो थिकनेस है, मोटाई है, वो मिला के 45 मिलीमीटर आ रही है, 45 मिलीमीटर आ रही है, तो कितने कार्डबोर्ड रखने पड़ेंगे कि उन सब की थिकनेस मिला के 90 सेंटीमीटर आए। ठीक है, तो जाहिर सी बात है जितने ज़्यादा कार्डबोर्ड होंगे उतनी ज़्यादा उनकी मोटाई आएगी, उतनी ज़्यादा उनकी थिकनेस आएगी। तो ये सब क्या है, डायरेक्ट वेरिएशन में है ना, कर लो। देखो 12 कार्डबोर्ड की मोटाई कितनी है, 45 एम एम। तो अब देखो ये एम एम में है, ये सेंटीमीटर में है, तो दोनों को एक यूनिट में कन्वर्ट करना जरूरी है। सेंटीमीटर को मिलीमीटर में हम कन्वर्ट कर लेंगे, कैसे करेंगे, 10 से मल्टीप्लाई करके। सेंटीमीटर को मिलीमीटर में कन्वर्ट करेंगे कैसे बेटा, 10 से मल्टीप्लाई करके। तो ये थिकनेस है आपकी 45 एम एम, नीचे भी क्या लिखेंगे, थिकनेस लिखेंगे। 90 को किससे करेंगे, 10 से मल्टीप्लाई कर देंगे, एम एम में आ गया, ठीक है। और एक्स कार्डबोर्ड की थिकनेस कितनी हो जाएगी, 90 मिलीमीटर, ठीक है। देखो समझ लो, 45 एम एम क्या था, थिकनेस थी, 90 सेंटीमीटर भी क्या है, थिकनेस थी। दोनों को सेम यूनिट में रखना है, इस वजह से हमने इसको 10 से मल्टीप्लाई करके मिलीमीटर में कर दिया। 12 क्या है, कार्डबोर्ड है, एक्स क्या है, कार्डबोर्ड है, एक्स की वैल्यू निकालनी है, निकाल लो बेटा। 12 इंटू नाइन्टी इंटू टेन अपॉन में 45, ठीक है। रिड्यूस कर दो 5 से, 5 टू जा, 5 नाइन जा, 5 वन जा, और क्या हो जाएगा, 5, एक मिनट, 5 से रिड्यूस किया ना इसको, हाँ तो 5 नाइन जा होगा भाई, मैं 5 5 से नहीं होगा, 5 नाइन जा होगा, 5 टू जा टेन, 5 नाइन जा, ठीक है, फिर 9 वन जा, 9 टेन जा। एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, 12 इंटू टेन इंटू टू, एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, 12 को 2 से मल्टीप्लाई किया कितना आ जाएगा, 24, 24 को 10 से मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा, 240 कार्डबोर्ड, ठीक है। यानी अगर 12 कार्डबोर्ड की थिकनेस कितनी है, 45 एम एम है, तो 240 कार्डबोर्ड की थिकनेस कितनी हो जाएगी, 90 सेंटीमीटर हो जाएगी। क्लियर है बेटा अच्छे से, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। चलो स्टूडेंट, अगर आपकी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और इस वीडियो को उन बच्चों तक ज़रूर पहुंचाएं जो कोचिंग को अफोर्ड नहीं कर सकते। Thank you.